अब एक बार फिर से रुख करेंगे गिरिडीह का सहयोगी अरविंद हमारे साथ मौजूद है। अरविंद, और क्या तस्वीरें दिखा पा रहे हैं?
देखिए रायदा, मैं बता दूं कि तैयारी अंतिम चरण में है। रन फॉर यूनिटी जो जिला प्रशासन के द्वारा आयोजित है, जिसमें पटेल जयंती समारोह के लोग भी शामिल हैं, वे सारे लोग आए हुए हैं। क्या तैयारी है, हम एक बार दिखा सकते हैं कि आप देख सकते हैं कि हर तरफ अभी जब रन फॉर यूनिटी शुरू है तो मैदान की सफाई की जा रही है, सफाई कर्मियों को अभी लगाया गया है और ये अभी झंडा मैदान की सफाई में जुटे हैं। इधर आपको दिखा सकते हैं कि किस तरह से लोग जो शामिल होने के लिए आए हैं वे इधर आए हुए हैं। तो तमाम तरह के एम्बुलेंस की व्यवस्था की गई है ताकि किसी तरह के आपात स्थिति से में सेवा दी जा सके। तो रन फॉर यूनिटी की व्यापक तैयारी की गई है। झंडा मैदान में सारे लोग आप देख सकते हैं कि जो रन फॉर यूनिटी में शामिल होने के लिए आए हुए हैं वे अलग अलग ग्रुप में, अलग अलग जत्थे में मौजूद हैं, जो कुछ ही देर में कतारबद्ध होकर यहाँ से एकता दौड़ में शामिल होंगे। तो व्यापक तैयारी की गई है और तैयारी की भी जा रही है पुलिस प्रशासन के द्वारा, ट्रैफिक पुलिस के द्वारा रोड में प्रतिनियुक्ति की गई है ताकि दौड़ के दौरान किसी तरह की दिक्कत नहीं हो। हमारे साथ कुछ लोग हैं, आप जानना चाहेंगे कि आप लोग किस संगठन से हैं और दौड़ में हिस्सा ले रहे हैं।
हम लोग कुशवाहा संगठन से हैं, कुशवाहा संघ से हैं और हम लोग रन फॉर यूनिटी कार्यक्रम के लिए आए हुए हैं। हम लोग की इच्छा थी कि मतलब सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती धूमधाम से मनाई जाए ताकि लोगों के बीच में एकता का संदेश जाए। दूसरी बात है, आज हमारा धारा 370 का वो फाइनल है जिस पे स्टाम्प लगने वाला है, दो यूनियन टेरिटरी बनने वाली है, तो उसी के याद में हम लोग एक बहुत बड़ा कार्यक्रम को आयोजन करना चाहते हैं।
तो रायदा, हर तरफ खुशी का माहौल है, हमारे साथ कुछ और लोग हैं, आप क्या संदेश देना चाहते हैं रणधीर जी?
ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जयंती के अवसर पर जो है इनका जो सपना था कि एक, एक साथ रहने का एकता का जो इसका संदेश था, इसलिए प्रत्येक वर्ष आज के दिन में जो है पूरे यह कार्यक्रम से लोगों में एक मैसेज जाएगा और लोग एकता एकता के प्रति जो है सो बंधे रहने का जो है सो संकल्प लेंगे।
तो रायदा, हर तरफ एकता का संदेश फैलाया जा रहा है।
जी।
रन फॉर यूनिटी का आयोजन भी इसी कड़ी में है और लोगों का कहना है कि अगर एक राष्ट्र श्रेष्ठ राष्ट्र का नारा सार्थक करना है तो इस तरह के कार्यक्रमों का आयोजन होना जरूरी है। जी रायदा,
बहुत बहुत शुक्रिया अरविंद तस्वीरें दिखाने के लिए, जानकारी के लिए। तो रन फॉर यूनिटी का आयोजन गिरिडीह, धनबाद, जमशेदपुर, ये तमाम तस्वीरें हमने आपको दिखाई है। मधुपुर में भी इसकी तैयारी चल रही है। साढ़े दस बजे से रन फॉर यूनिटी में शामिल होंगे लोग।